Hello friends, welcome to my channel Benazir's kitchen में आप सबका स्वागत है। तो दुर्गा पूजा का फेस्टिवल आ रहा है तो आज हम Gulabjamun और Kala jamun बनाने वाले हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले 1 cup हमने गेहूं का आटा ले लिया है। आपको मेजरमेंट कप में ध्यान देना है। जिस कप में हमने आटा ले लिया है उसी कप में हम मिल्क पाउडर ले लेंगे। और फिर उसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। फिर उसमें ये जो मेजरमेंट स्पून है उसमें हम खाने का सोडा ऐड करेंगे और इलायची पाउडर ऐड करेंगे। वो ऑप्शनल है, आप कर भी सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं। फिर उसमें हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर हमने मिल्क ले लिया है और थोड़ा-थोड़ा डाल के हमने मिल्क को मिक्सचर के साथ मिला लेंगे और अच्छी तरह से उसे एक डो तैयार कर लेंगे। आपको एक बार में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है। डो को तैयार करने के वक्त आपको ध्यान देना है कि वो ज़्यादा हार्ड ना हो और ज़्यादा नरम भी ना हो। इसको हम अच्छे से एक डो तैयार कर लेंगे। और अगर डो तैयार करने के बाद आपके हाथ में ये चिपक जाए तो हाथ में थोड़ा घी डाल देना। फिर इसको अच्छी तरह से मसल लेना और डो तैयार कर लेना। देखिए हमारा जो डो है वो तैयार हो गया है और हम इसका छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। छोटे-छोटे लेई बना लेंगे और लेई को अच्छी तरह से इसे Gulabjamun का या Kala jamun का शेप बना लेंगे। हमारा जो लेई है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। अगर ज़्यादा बड़ा करेंगे तो चाशनी में जब डालेंगे तो वो और भी ज़्यादा फूल जाएगा। तो लेई मीडियम रखना। देखिए हमारा जो Gulabjamun या Kala jamun का शेप है वो बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम बाकी को भी बना लेंगे। देखिए बहुत सारा शेप हमने तैयार कर लिया है। हमारा जो डो है वो तैयार हो गया है। और एक पैन में हम तेल ले लेंगे। आप घी में भी इसे फ्राई कर सकते हैं। हमने तेल ले लिया है।
आपको ये बॉल दो तीन मिनट के लिए फ्राई करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ये जल जाएगा तो आपको बीच बीच में चलाना पड़ेगा, नहीं तो ये ज़्यादा पक जाएगा। जो Gulabjamun आप बनाएँगे उसे थोड़ा हल्का कलर में रखिए और जो ब्लैक जामुन बनाएँगे तो उसे ज़्यादा पकाइएगा ताकि वो और भी डीप कलर में आए। देखिए हमारा जो Gulabjamun के लिए जो डाला है वो ऑलमोस्ट फ्राई हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। Gulabjamun अच्छे से फ्राई हो गया है और अब इसे निकाल लेंगे। एक बाउल पे साइड कर लेंगे। यहाँ पर तेल में मैं बहुत सारी बॉल डाल दिए हैं और उसे हम एक साथ ही पकाएँगे। Kala jamun और Gulabjamun दोनों ही इसमें होगा। ज़्यादा डार्क होगा वो Kala jamun बन जाएगा और थोड़ा लाइट कलर में जो आएगा वो Gulabjamun होगा। आप देख सकते हैं दोनों ही हमने एक साथ पकाऊंगी। बीच बीच में इसे चलाते रहना, नहीं तो सब एक हो जाएगा। हमारा जो Gulabjamun है वो फ्राई हो गया है। हम Gulabjamun के लिए जो डाला है उसे हम अभी एक बाउल में साइड कर लेंगे। देखिए Gulabjamun का जो कलर आता है उस हिसाब से वो पक गया है और जो अभी ऑयल में है उसे हम Kala jamun के लिए ही छोड़ देंगे। देखिए हमारा Kala jamun का जो कलर आता है वो भी हो गया है, उसे भी हम एक अलग बाउल में निकाल लेंगे। अभी फिर दोनों कलर देखिए कितना डिफरेंट है। अभी हम चाशनी बना लेंगे। फिर एक मेजरमेंट कप में हमने चीनी ले लिया है, 1 cup चीनी ले लिया है। फिर उसी कप में हम पानी डालेंगे, 2 cup पानी डालेंगे। फिर हमने चाशनी तैयार कर लेंगे और उसे चलाते रहना है ताकि वो जो हमारा Sugar है वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए और हमारा जो चाशनी है वो बनकर तैयार हो जाए। आप देख सकते हैं चाशनी में तभी Gulabjamun और Kala jamun डाल देना जब वो बॉयल होने लगे। देखिए, हमारा जो चाशनी है वो बॉयल हो रहा है और हम उसमें Gulabjamun और Kala jamun दोनों ही ऐड कर दिया है। फिर इसे हम पकाएंगे थोड़ी देर। देखिए, हाँ, बीच बीच में ऐसे आप चला लीजिएगा ताकि चाशनी अच्छी तरह से बल के अंदर चला जाए और हमारा जो Gulabjamun और Kala jamun है वो अच्छी तरह से फूल जाएगा। देखिए, अभी बॉयल हो रहा है दस मिनट तक। फिर उसको आप कवर कर देंगे आधा घंटे के लिए। आधे घंटे के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो Kala jamun और Gulabjamun है वो कितना फूल गया है। चाशनी उसके अंदर भर गया है और बहुत ही स्वादिष्ट हो चुका है। दोनों को साइज आप देख रहे हैं, जब डाला था तब छोटा था, अभी चाशनी के अंदर डालने के बाद वो कितने साइज में फूल गया है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना और पास में रखे बेल आइकन को दबा देना ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।